तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ कमल ककड़ी की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे आप एक बार बना लेंगे तो हर बार इसी तरीके से बनाना पसंद करेंगे। कमल ककड़ी जो है ना, हमारे शरीर के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है, तो आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें, किसी भी रूप में ज़रूर खाएं कमल ककड़ी को। कमल ककड़ी के बहुत सारे नाम होते हैं, जैसे कि नीलोफर के जड़ या फिर लोटस स्टेम भी इंग्लिश में कहा जाता है, भसिंडा और भी ढेर सारे नामों से इसको जाना जाता होगा। आपकी तरफ इसे किस किस नाम से जाना जाता है मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और आप ये कहाँ से रेसिपी देख रहे हैं ये भी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, ये जानकर मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैंने चार से पाँच कमल की ककड़ी ले लिया है। कमल की ककड़ी जो है ना इस तरीके की होती है। इसे अच्छी तरीके से धोने के बाद मैंने छील लिया है। आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से इसे छील रही हूँ। बहुत ही आसानी से ये छील जाते हैं। इसके साइड वाले पार्ट को हम कट करके हटा देंगे, थोड़ा सा मोटा ही कट करके हमें हटाना है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए ना, यूज़फुल लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा फैमिली और फ्रेंड्स में, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मेरा सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। बहुत ही मेहनत से कोई भी रेसिपी बनाती हूँ फ्रेंड्स, तो प्लीज़ मेरा सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा सब्सक्राइब करके। तो इधर आप देख सकते हैं मैंने कमल ककड़ी को छोटे-छोटे टुकड़े में थोड़े से मोटे साइज़ में कट कर लिया है। आप अपने हिसाब से पतला भी कट कर सकते हैं, तो जैसे आपको पसंद हो ना आप इस तरीके से कट कर सकते हैं। तो छोटे-छोटे साइज़ में हम इसे कट कर लेते हैं। सारे कमल ककड़ी को इसी तरीके से छीलकर हमें कट कर लेना है। तो अब आप सोच रहे होंगे ना कि कमल ककड़ी के बीच में ये किस तरीके का दाग जैसा लग रहा है, काला काला सा, तो ये मिट्टी लगी होती है कमल ककड़ी के अंदर। तो इस तरीके से हल्का हल्के हाथों से आप छुड़ा सकते हैं, लेकिन बहुत चिपचिपी सी मिट्टी लगी होती है कमल ककड़ी के अंदर, क्योंकि तालाब वगैरह में ये होता है ना, इसलिए इसके अंदर मिट्टी चली जाती है। तो इसको साफ़ कैसे करना है आगे मैं आपको वीडियो में बताऊंगी। तो देखिए किस तरीके की मिट्टी होती है, ये बहुत ही आसानी से साफ़ हो जाता है। तो सबसे पहले हमें तीन चार पानी से इसे अच्छी तरीके से मल मल कर धो लेना है। जितने अच्छे से इसे साफ़ करेंगे ना, बढ़िया से ये साफ़ हो जाएगा। लेकिन इसके जो होल्स के अंदर मिट्टी लगी है वो नहीं साफ़ होगा आसानी से, तो मैं बाद में वीडियो में बताऊंगी। तो सबसे पहले हम इसे निकाल लेते हैं। तो अच्छी तरीके से मैंने इसे मल मल कर धो लिया है। लगभग तीन चार पानी से इसे हमें अच्छे से धोना है। तो सारे कमल ककड़ी को हम निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, कमल की ककड़ी ना हमारे सेहत के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप इसका सेवन किसी भी रूप में ज़रूर करें। तो अच्छी तरीके से आप देख सकते हैं मैंने इसको धो लिया है। अब चलते हैं ना गैस की तरफ। गैस पे मैंने एक बड़े से पतीले में पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। तो गर्म पानी में हम कमल ककड़ी को डालेंगे। थोड़ा-थोड़ा करके हम कमल ककड़ी को सावधानी से डालेंगे ताकि छींटे वगैरह आपके ऊपर ना पड़े। तो सारा कमल ककड़ी को डालने के बाद ना इसमें हम डालेंगे लगभग एक बड़े चम्मच जितना नमक।
नमक से क्या होगा ना कि सारी गंदगी साफ़ हो जाएगी और इसके अंदर तक पानी अच्छे से जाएगा, नमक का पानी, तो बढ़िया से ये साफ़ हो जाएगा। तो ये कमल ककड़ी को साफ़ करने का बहुत ही बढ़िया तरीका है। खौलते हुए पानी में कमल ककड़ी को डालें और लगभग 15 से 20 मिनट के लिए इसे बॉईल करना है। ये स्टेप करना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, ताकि इसमें जो भी मिट्टी वगैरह है ना वो निकल जाए। तो देखिए 15-20 मिनट के बाद मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ, कमल ककड़ी भी हमारी काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। तो इसे क्या करना है ना कि गैस ऑफ करके इसे कुछ देर ढक के छोड़ देना है ताकि इसकी जो भी गंदगी है ना अच्छे से निकल जाए। तो लगभग पाँच मिनट के बाद मैं इसका ढक्कन हटा रही हूँ और कमल ककड़ी को इस तरीके से छान छान कर एक छन्नी में हमें रख देना है ताकि इसका सारा पानी निकल जाए। तो ये स्टेप हो गया ना, इस तरीके से कमल ककड़ी के अंदर जितनी भी गंदगी होगी वो आसानी से निकल जाएगी। तो इसको करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आप इस स्टेप को कुकर में भी कर सकते हैं, जैसे कमल ककड़ी को कुकर में डाल दें और नमक डालकर पानी डालकर इसको लगभग छः से सात सीटी आने तक बॉईल कर लें। तो देखिए कुछ देर में आपको दिखाती हूँ, सारा कमल ककड़ी का पानी निकल गया है। तो थोड़ा सा हम कमल ककड़ी निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैं एक बाउल में कमल ककड़ी को निकाल रही हूँ। इसकी मैं सब्ज़ी बनाने वाली हूँ और बाकी बचे कमल ककड़ी का मैं अचार बनाऊँगी। तो आप अचार की रेसिपी ज़रूर देखिएगा। आगे चलते हैं, हम वीडियो को देख लेते हैं इसकी सब्ज़ी कैसे बनती है। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है कमल ककड़ी की सब्ज़ी। तो एक बार आप मेरे कहने पे कमल ककड़ी की सब्ज़ी ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। तो इसके लिए ना यहाँ पे देखिए मैंने लगभग आधी कटोरी भर के दही ले लिया है। दही को अच्छे से मैंने फेंट लिया है। तो इसमें सबसे पहले हम कुछ मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि आधी छोटी चम्मच जितना हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे तीखी वाली लाल मिर्च का पाउडर। इसके बाद एक छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। इन सारे मसालों को ज़रूर डालें। इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे सब्ज़ी मसाला। अब हम इसमें डालेंगे ना गरम मसाला। तो ये सारे मसाले आधी आधी छोटी चम्मच जितना डालेंगे। एक छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे बेसन। बहुत ही बढ़िया इसकी ग्रेवी बनती है फ्रेंड्स। तो आप बेसन डालकर अच्छी तरीके से इसे मिला लें। तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जैसे भी आपको तीखा पसंद हो। तो अच्छी तरीके से इसे मैंने फेंट लिया है, मिक्स कर लिया है। तो इसको रखते हैं अभी साइड में। चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे मैंने एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिया है। इसमें लगभग डालेंगे ना दो बड़े चम्मच जितना सरसों का तेल। तेल जैसे ही गर्म हो जाए इसके साथ ही हम इस पर डालेंगे तेज़पत्ता, दालचीनी, ज़ीरा, मेथी, लौंग, छोटी इलायची और हींग। हींग ज़रूर डालें, डाइजेशन के लिए सही होता है। तो जैसे ही ज़ीरा मेथी का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए ना, तब हम इसमें डालेंगे दो मीडियम साइज़ के प्याज को एकदम बारीक कट करके अच्छी तरीके से मिक्स करके सुनहरा होने तक इसे भून लेना है। साथ में ही डाल देते हैं अदरक लहसुन का पेस्ट। तो एक छोटा चम्मच हम इसमें भर के अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। साथ में ही प्याज के मिक्स कर लेना है और अच्छी तरीके से सुनहरा होने तक हमें इसे भून लेना है। फ्रेंड्स, ये जो कमल ककड़ी की सब्ज़ी है ना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनने वाली है। तो अगर आज की आपको मेरी ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए ना तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा फैमिली और फ्रेंड्स में, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मेरा सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए, साथ में मैंने डाल दिया है दो मीडियम साइज़ का टमाटर बारीक कट करके, हरी मिर्ची मैंने तीन से चार हरी मिर्ची को बारीक कट करके डाला है। साथ ही डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक, ताकि टमाटर हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, जल्दी सॉफ्ट हो जाए। तो मिक्स करके इसे हमें ढक देना है। बीच बीच में हमें इसे चलाते रहना है, चेक करते रहना है। तो आप देख सकते हैं बीच में मैंने ढक दिया था। आप ढक्कन हटा के कम से कम इस तरीके से मैश कर देंगे ना हम टमाटर को, तो ये जल्दी से सॉफ्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से कर रही हूँ। तो जैसे ही टमाटर थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए तब हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर आधी छोटी चम्मच जितना। इसके साथ ही आधी छोटी चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा हम इसमें डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे कलर बहुत ही बढ़िया आता है सब्ज़ी में और तीखा कम होता है। तो आप अपने हिसाब से तीखे की मात्रा घटा बढ़ा सकते हैं। तो जैसे ही ये थोड़ा सा भुन जाए ना मसाला, तब हम इसमें डाल देंगे दही वाला मसाला। जो हमने दही वाले मसाले बनाकर रखे थे ना, उसे हम डाल देते हैं और अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेना है। धीमी आंच पे बढ़िया से हमें मसाले को भुनना है ताकि मसाले से तेल अलग हो जाए। इस स्टेप को हमें बहुत अच्छे से फॉलो करना है, तब आपकी सब्ज़ी ना बना कर देखिएगा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो अच्छे से हमने इसे मिक्स कर लिया है और लगभग पाँच से दस मिनट के लिए इसे हमें ढक देना है धीमी आंच पे, ताकि मसाला ना अच्छी तरीके से भुन जाए और मसालों से तेल अलग हो जाए। तो बीच बीच में इसे हमें चलाते रहना है, चेक करते रहना है। तो आप देख सकते हैं मसालों से तेल बढ़िया से अलग हो गया है और मसाला जो है हमारे बहुत ही बढ़िया से भुन भी गया है। तो एक बार अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद हमें कमल ककड़ी को डालना है, जो हमने कमल ककड़ी को बॉयल करके रखा था ना, तो जितनी आपको सब्ज़ी बनानी है उस हिसाब से आप कमल ककड़ी ले सकते हैं। अगर आप दो से तीन लोगों के लिए सब्ज़ी बना रहे हैं तो आप एक से दो कमल ककड़ी यानी कि लोटस स्टेम ले सकते हैं। अच्छी तरीके से इसे डालने के बाद हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और लगभग पाँच मिनट के लिए इसे हमें धीमी आंच पे भूनना है और बीच-बीच में इसे चलाते रहना है, चेक करते रहना है। तो इसे हम ढक देते हैं। फ्रेंड्स, आपने कभी कमल ककड़ी खाया है या नहीं खाया है, कहाँ से आप ये रेसिपी देख रहे हैं, मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और आप किस तरीके से कमल ककड़ी बनाते हैं वो भी ज़रूर मुझे बताइएगा। मुझे जानकर बहुत ज़्यादा खुशी होगी फ्रेंड्स कि आप कहाँ से ये रेसिपी देख रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कमल ककड़ी जो है ना अच्छी तरीके से मसालों के साथ भुन गई है। तब हम इसमें डाल देंगे ग्रेवी के लिए पानी। तो लगभग डेढ़ छोटी कटोरी मैंने इसमें पानी डाल दिया है। पानी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप सूखी सब्ज़ी बनाना चाहते हैं तो कम पानी डालें, अगर ज़्यादा ग्रेवी रखना चाहते हैं तो थोड़ा पानी और ज़्यादा डालें। तो अच्छी तरीके से इसे मैंने मिक्स कर दिया है और 10 मिनट के लिए हमें धीमी आंच पे इसे पकाना है, बॉईल करना है और बीच-बीच में इसे हमें चलाते रहना है, चेक करते रहना है। तो अब हम इसमें कुछ और मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि गरम मसाला आधी छोटी चम्मच जितना और कसूरी मेथी। कसूरी मेथी आप इसमें ज़रूर डालें, आधी छोटी चम्मच जितना मैंने डाला है।
अच्छे से मिक्स कर दें, बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आ जाता है और ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। जो लोग नॉनवेज खाते हैं ना, वो इस तरीके से सब्ज़ी बना कर देखें फ्रेंड्स, यकीन मानिए आप नॉनवेज खाना भूल जाएंगे, इतनी ज़्यादा बढ़िया और टेस्टी सब्ज़ी बनती है और हेल्दी तो ये है ही। तो आप देख सकते हैं सब्ज़ी हमारी ऑलमोस्ट बनकर तैयार हो गई है और सब्ज़ी की जो थिकनेस है ना, कितनी बढ़िया बनी है। लुक वाइज कितनी ज़्यादा टेस्टी हमारी कमल ककड़ी की सब्ज़ी दिख रही है, खाने में भी ये उतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो गैस को मैंने ऑफ कर दिया है। इसे बारीक कटा हुआ हरा धनिया से हम गार्निश कर लेंगे और अच्छे से इसे हमें मिक्स कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड्स, फटाफट से हम सब्ज़ी को सर्व कर लेते हैं। तो जैसे जैसे सब्ज़ी ठंडी होगी ना, ग्रेवी की जो थिकनेस है एकदम बढ़िया होती जाएगी, एकदम मेंटेन हो जाएगी जैसे आपको थिकनेस चाहिए। तो आप देख सकते हैं, मैं नज़दीक से दिखाती हूँ। लुक वाइज ये सब्ज़ी जो है ना कितनी ज़्यादा बढ़िया लग रही है और ग्रेवी की थिकनेस भी एकदम परफेक्ट है। तो रोटी के साथ खाएं, चावल के साथ खाएं, पूरी पराठे के साथ खाएं, सभी के साथ ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगती है। तो चलिए देर न करते हुए इसे फटाफट से हम सर्व कर लेते हैं। आप इसे अपनी डाइट में ज़रूर शामिल कीजिएगा, क्योंकि कमल ककड़ी ना बरसात के मौसम में ही आसानी से मिलती है, तो आप अपनी डाइट में ज़रूर इसे शामिल कीजिएगा। कमल ककड़ी के अचार की रेसिपी मेरे चैनल पे अपलोड है, रेसिपी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी फ्रेंड्स, आप ज़रूर उसे देखिएगा। उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आपको ना कमल ककड़ी की ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी और अपना प्यार आप लोग ज़रूर देंगे मुझे, मुझे पूरा यकीन है। तो आप देख सकते हैं मैंने कमल ककड़ी को सर्व कर दिया है, मैं कट करके भी दिखा रही हूँ, बहुत ही बढ़िया से सॉफ्ट हो गया है। तो चलिए खा कर भी मैं आपको बताती हूँ। हम्म, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये सब्ज़ी बनी है फ्रेंड्स, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और यकीन मानिए जो एक बार इस तरीके से सब्ज़ी बना लेंगे ना कमल ककड़ी की, वो हर बार इसी तरीके से बनाना पसंद करेंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये सब्ज़ी बनी है, एक बार तो ट्राई करना बनता है। आपकी तरफ किस किस तरीके से इस सब्ज़ी को बनाया जाता है मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा फ्रेंड्स। उम्मीद करती हूँ आज की आपको मेरी कमल ककड़ी की रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स ऐसी यूनिक, मज़ेदार और हेल्दी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.